मैं रमेश प्रसाद बडोनी कक्षा बारा फिजिक्स में आज करेंट इलेक्रिक्रिक्षिटी चेप्टर के कुछ नुमेरिकल पर बातचित करूँगा आए शुरू करते हैं प्रश्ण से जह अंकिक प्रश्ण है सनलगन परिपत में बिन्दूओं ए तथा बी के बीच तुल्य प्रतिरोध ग्याद कीजिए और जो परिपत है वो इस प्रकार से है इंदू ए यह यहाँ पर दूसरा प्रतिरोध यह तीसरा प्रतिरोध मंत्र करम में जोडा गया और इसी तरह से दूसरे प्रतिरोध से एक और प्रतिरोध को यहाँ पर तीसरे प्रतिरोध के साथ जोडा गया और यहाँ पर प्रतिक प्रतिरूद 10 ओम के दिये गए है अब आपको इसका हल निकालना है यह तुल्य प्रतिरूद कितना होगा सबसे पहले हम यहाँ पे इनको अपने कन्वेंस के लिए लिख देते हैं R1, R2, R3, R4, R5 जैसा कि यहाँ पर दिया हुआ है चित्र से कि R4 और R5 सामानतर क्रम में हैं हम मान लेते हैं मान लीजिए कि वो R' है तो 1 upon R' is equal to हो गया 1 upon R4 plus 1 upon R5 इनकी वैलूज रखतीचे 1 upon 10 plus 1 upon 10 L सेम ले लीजिए और सॉल्व कर लीजिए तो यह हो गया हमारे पास कितना 20 upon 100 या 1 by 2 1 by 5 सॉरी तो यह सॉल्व करके हमारा आगया R' is equal to 5 Ohm अब हमारे पास यह R4 और R5 का मान जो है वो 5 Ohm आगया R' के रूपे तो हम इस सेर्कृट को और सिंपल कर देते हैं और यहां पर हमारा यह 10 Ohm ही है यह भी 10 Ohm है और यह अब हमारा 5 Ohm हो गया और जब कि यह जो है हमारा यह परतरूद को अभी हम फिर से यहां पर सॉल्व करेंगे जो R2 परतरूद है 10 Ohm का अब यहां था यह और यहां पर जो आपका R3 और R' बन क्या है इनका जो क्रम है वह आप देख रहे होंगे कि यहां पर R3, R' और R2 क्या हो गया है वापस सामंतर क्रम में है और इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो पहले हम सबसे पहले करेंगे R3 और R' को क्योंकि इस रणी क्रम में है तो यह हमारा इनके बीच का तुल्य पर तो सीधा हो जाएगा क्या माल लीजेए अब उसे हमने R' कह दिया तो R' बन देश बराबर हो गया R' प्लस R3 इनकों एड़ करेंगे तो कितना हो गया 10 प्लस 5 तो यह हमारा हो गया 15 ओम इसी तरह से अब हमारे पास यह सर्किट और सिंपल हो गया जो R' से जुड़ के मान वो R' का मान हो गया और यहाँ पर जो है हमारा R' टू 10 ओम लगा हुआ है तो यह फिर वापस दोनों जो है हमारा R' टू और R' समंतर करम में हो गए तो अब हम इनको भी क्या कर लेते हैं पुने समंतर करम का फर्मूला लगाते वे सॉल्व कर लेते हैं तो R' टू और R' समंतर करम में होने की वज़े से यहाँ पर हम इसका फर्मूला लगाएंगे माल नीचे वो R' टू प्लस तुल्य पर तिरोद तो R' हमारा यहाँ पर लिखेंगे जो है वो बराबर किसके हो जाएगा R' टू प्लस R' यानि इसको समंतर करम में लिखेंगे तो 1 अपॉन R' टू प्लस 1 अपॉन R' टू डैस तो इनकी वैलू जह हमारे पास क्या हो गई 1 अपॉन 10 प्लस 1 अपॉन 15 इसको सॉल्व करें तरी जा 30 और 15 तरी जा 30 तो 5 अपॉन 30 इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा 1 अपॉन 6 तो यह हो जागा हमारा कितना 6 ओम ठीक है तो अब हमारा यह सर्कुट और सिंपल हो गया यह 1 बाई 1 आपको भी करना है एक्जाम में भी आप इसी तरह से इजी ली सॉल्व कर सकते है तो यह हो गया हमारे पास आर वन और यह जो दोनों जोड़ के आए थे यह था आर ट्रपल डैस तो यह हो गया हमारे पास 6 ओम तो इसको हम जोड़ लेते हैं तो जो अब हमारे पास सर्कुट में कुल तुल्य प्रत्रोत का मान आएगा वो हो गया आर वन वो आर थ्री डैस जो सर्कुट में है इस मान को हम यहाँ पर सर्कुट के फॉर्मूले से सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास यह हो गया तुल्य प्रत्रोत ठीक है वो आर वन प्लस आर थ्री डैस के बराबर होगा तो यह हो गया हमारे पास 6 ओम तो यह हो गया 16 ओम तो कुल परत्रोद हमारा 16 ohm हो गया तो इस तरह से जो है हम कह सकते हैं कि A और B के बीज का जो तुल्य परत्रोद है वो 16 ohm है ठीक है अब हम इसी तरह से एक अगला numerical करते हैं मान लिजे कि किसी तार के लिए सिरों पर 12 बोल्ट का विववांतर इस्तापित किया गया है 900 जूल करने के लिए कितना आवेस तार से होकर गुजरना चाहिए या बहना चाहिए यदि इस आवेस के बहने में एक मिनट का समय लगे तो तार में बैदुत धरा का मान ग्याद कीजिए तो हल करेंगे तो जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे पास दिया है सिरों के बीच का पोटेंशल बारा बोल्ट और वहाँ पर जो एनरजी खर्च होती है या प्राप्त होती है वो है नौसो जूल हमें करेंट वहाँ पर कितनी है वो ग्याद करनी है तो हमें ये भी दे रखा है कि वहाँ पर कितना आवेस वहाँ से होकर गुजरेगा तो हम यहाँ पर निकाल लेंगे Q is equal to W upon V 900 upon 12 तो यह हमारे पास हो गया 75 कूलाम यानि इतना आवेस वहाँ पर होगा और टाइम हमें दे रखा है एक मिनट तो एक मिनट में कितनी धारा वहाँ परभावित होगी तो हमें पता है धारा का जो मान होता है वह आवेसों की परभावादर के बराबर होता है तो हम लिख सकते हैं Q is equal to I into T तो यह I is equal to होगया Q by T Q हमने calculate कर लिया 75 Coulomb और टाइम हमें दे रखा है वन मिनट इसको हम convert कर लेंगे सेकंड में यह होगा 16 to 60 तो यहाँ पर क्योंकि हमाँ पास मिनटी है तो 60 हमने रख लिया वैलू यह होगया हमाँ पास solve करके 1.25 Ampere तो इतनी current वहाँ पर flow करेगी एक तरह के numerical को आप कर लीजे एक number में भी छोटे छोटे numerical आते हैं और थोड़ा tricky होते हैं जो आपको समझने की आवसकता है तो हम यहाँ पर एक दूसरा numerical लेते हैं किसी cell से 0.6 Ampere धारा लेने पर उसका टर्मिनल बोल्टेज या टर्मिनल भी वांतर 1.6 बोल्ट तथा 0.8 Ampere 0.3 बोल्ट हो जाता है सेल का बिद्दूत बाहाकबल तथा आन्तरिक प्रतिरोध यानि सेल का आन्तरिक प्रतिरोध ग्याद कीजिए तो आईए जैसे कि हमें दिया है यहाँ पे पहले केस में कि आई का मांग 0.6 Ampere Current और उस समय जो Potential Difference है वो 1.6 यह वहाँ पर बिद्दूत बाहाकबल है तो यह हो जाएगा 1.6 यह हमें निकालना है माइनस आई 0.6 और आद यह हमें पर एक सम्मिकरन हो गई और इसी तरह से दूसरे केस में यहाँ पर भी हमें I is equal to 0.8 Ampere दिया हुआ है और Potential Difference 1.3 Volt दिया हुआ है वही फर्मला लगाएंगे V is equal to E minus IR तो यह हो गया 1.3 E minus 0.8 R तो यह दो linear equation बन गई आपके पास 1 and 2 तो equation 1 और 2 को हम सॉल्व कर सकते हैं तो सम्मिकरन एक और सम्मिकरन दो को गटाने पर या हल करने पर और दूसरी equation 1.3 E minus 0.8 R यह हमारा गटाने पर क्या हो जाएगा यह values कर जाएगी यह बच जाएगा हमारे पास 0.3 और यह हो गया हमारे पास 0.2 R तो हम यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे तो यह हो गया हमारे पास किता 0.3 divided by 0.2 तो यह 1.5 ओम तो इस तरह से हमारे पास आंत्रिक प्रत्रोद आ गया अब हम इस R का मान जो है किसी भी एक सम्मिकरन में रख देंगे मान लीजे हमने 1 में रखा तो यह हो गया 1.6 E माइनस 0.6 इंटो R 1.5 तो यह हमारे पास कितना हो गया 15.6 यह हो गया 90 और उसका वैलू रखके सॉल्व कर दिया तो यह हो गया 0.9 E is equal 0.5 बोल्ट तो इस तरह से R निकल गया और E निकल गया अब हम एक और प्रॉब्लम ले लेते हैं एक तार में 20 माइक्रो एम्पियर की विद्दुधारा 30 सेकंड तक प्रभावित होती है या बहती है ग्याद कीजिए नमबर वन तार में स्तांतरित तार में स्तांतरित इलेक्ट्रोन्स या इलेक्ट्रोनों की संख्या तो इसे हल कर लेते हैं बहुत संपल कुश्चन है एक मार्क्स का आप यहाँ पर फर्मुला यूज करेंगे i is equal to q by t तो यहाँ पर जैसे की हमने micro ampere दिया है उसको convert कर दिया 20 into 10 is for minus 6 ampere और t 10 30 सेकंड है तो पहले हम आविसों ग्याद कर लेते हैं आविस का मान ग्याद कर लेते हैं q is equal to it तो हम आपा i पर solve करके हो गया 600 10 is for minus 6 या 6 into 10 is for minus 4 कूलाम इसी तरह से हम ग्याद कर सकते हैं electron की संख्या electron की संख्या हमें परदा है यह भी q is equal to any होता है तो यहाँ पर इस formula का use करते हुए हम लिख सकते हैं n बराबर q बटे e और q का मान हमें पता है 6 into 10 is for minus 4 और e यानि एक electron पर कितना आविस होता है 1.6 into 10 is for minus 19 कूलम इस value को मियाँ पर रख लेंगे इसे solve करेंगे तो यह हमारे पास आएगा 3.75 into 10 is for और यहाँ आवेस हो गया ऐसे ही हम छोटी छोटी प्राब्लम को solve करके अपना बड़ी प्राब्लम भी solve कर सकते हैं तो एक और प्राब्लम ले लेते हैं कि मानलीज हमें दिया है 600 वाट और 120 बोल्ट का एक हीटर है उसके लिए तार का जो प्रतिरोध है वो ग्यात करना है तो यहाँ पर हम simple formula क्या लगाएंगे पहले जो दिया है वो लिख ले पावर 600 है पावर इस इकल टू वी इंटू आई और हम इसको भी चेंज कर सकते हैं यहाँ पर पावर से भी हम निकाल सकते है तो व evenings कमान रखेंगे व इस इकल टू आई आर तो आ इस इकल टू हो गया hypocr तो यह हो गया हमारा वी स्कायर ओबर आर तो यह वी हमें पता है आर हमें निकालना है पी हमें दिया हुआ है तो यह हो गया हमारा 120 into 120 divided by आर हमें ग्यात करना है और power हमें पता है कि ये किसके बराबर है 600 watt तो इसे solve करेंगे ये हमारे पास हो जाएगा R is equal to 120 into 120 divided by हमारा 600 इसे solve कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा कितना 24 ohm ऐसे ही कुछ एक छोटी problem और ले लेते हैं कि मान लिजे 240 बोल्ट पर हमें दिया हुआ है एक 200 watt का कोई वल्फ और इस वल्फ को जब प्रजवलित करते हैं हैं या on रखते हैं तो इससे इसका प्रतिरूद ग्याद करना है जब हमें दिया है कि यहाँ बल्फ जो है वो 0 degree Celsius पर बल्फ के प्रतिरोध का 10 गुना हो तो प्रजवलित यानि ओन कंडिशन में बल्फ के फिलामिंट का तापमान 2000 ग्याद प्रतिरोध ताप गुनांक की गणना कीजिए यह वही है जो हमने पहले भी बढ़ा था की temperature और प्रतिरोध में क्या संबन्द है तो इसको solve कर लेते हैं तो जो दिया है उसे note कर ले कि दिया हमें क्या है 240 बोल्ट और पावर उसकी 200 वाट अब हम यहाँ पर इसको देख लेते हैं कि हमें पता है r is equal to v square upon p होता है तो यहाँ से हमाँ पास r की value हो जाएगी 240 into 240 288 ohm 288 ohm अब हम यह भी जान लेते हैं कि 0 degree Celsius पर मान लीजिए प्रतिरोध r naught है तो हम एक formula यूज़ कर लेंगे जो हमने पहले भी पड़ा हुआ है और प्रस्ट के अनुसार यहाँ पर उन मानों को यूज़ कर लेंगे तो हमारे पास यह हो जाएगा r t is equal to 10 r naught यह तो दिया हुआ है यहाँ पर t हमारे पास 2000 degree Celsius है तो यह हमारे पास हो गया r t is equal to r naught 1 plus alpha t formula हमारे पा होता है alpha ताब गुणांक होता है तो यह हो गया हमारे पास 1 plus alpha t के alpha में निकालना है तो हमारे पास यह हो जाएगा इसको solve कर लेंगे 10 minus 1 is equal to alpha t और हम इसको कह सकते हैं यह हो गया हमारे पास alpha is equal to 9 by t और यह हमारे पास हो गया 9 upon t का value हमें पता है 2000 degree Celsius तो यह हो गया 4.5 into 10 minus 3 per degree Celsius तो इस तरह से हमारे पास ताब गुणांक याथ हो गया इस तरह से एक problem और ले लेते हैं problem है कि 15 meter लंबे 1 छे गुणा दसकी गाद मैना 7 meter square अनुप्रस्त वाले तार के उपेक्षण या धारा प्रवायत की गई है और उसका प्रतिरोद 5 ohm आपा गया तो प्रयोगिक तार पर तार के पदार्थ की प्रतिरोधक्ता क्या होगी तो जैसे कि हमें यहाँ पे दिया है कि तार 6 गुणा 10 की गाद मैना 7 meter और तार का प्रतिरोध R बराबर 5 ohm और तार की प्रतिरोधक्ता हमें यहाँ पर ग्याद करनी है तो हम इसे सॉल्व करेंगे जैसे कि हमें पता है प्रतिरोधक्ता का फॉर्मुला के लिए हमारे पास होता है R बराबर R ल बटे A तो इस सूत्र से हमारे पास R का मान हो जाएगा R बराबर R A अपॉन L तो यहाँ पर हम इन मान को रख लेंगे तो रो बराबर हो जाएगा R हमारे पास पांच ओम है और हमारे पास A का मान जो है 6 into 10 डिसपर मानस 7 मीटर है और हमारे पास R का मान 5 ओम दिया हुआ है और तार की लंबाई 15 मीटर दिवी तो हमने इन मानों को यहाँ पर रख दिया इसे सॉल्व करेंगे तो यह हमारे पास बराबर आजागा 2 गुणा 10 की गात माइनस 7 ओम मीटर तो यहाँ पर हमने जो रो का मान है तार की पदार्द की पद्दरों धगता है